नमस्ते दोस्तों, आज हम ड्राई छोले की रेसिपी लेके आए हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये छोटे वाले छोले हैं, इनको भिगो दिया था रात भर के लिए और ये फूल चुका है। अब थोड़ा सा मीठा सोडा डाल देते हैं और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। ऐसा करने से बहुत अच्छे से छोले गल जाते हैं अंदर तक। अब एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लेना है और हींग डाल देना है। अब थोड़े से खड़े मसाले डाल दिए हैं। मसाले में हमने छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च डाल दिया है। अच्छे से भून लिया है। अब कटा हुआ प्याज डाल देना है और इसको भी भून लेना है। हमने पीस के नहीं डाला, इसको ऐसे ही पका लेना है। प्याज का कलर चेंज हो चुका है, थोड़ा सा और भून लेते हैं जिससे इसका कच्चापन चला जाए। परफेक्ट प्याज भून चुका है। अब थोड़े से सूखे मसाले डाल देते हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर दो चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अब मसाले को भून लेना है धीमी आंच करके, जिससे जले नहीं। अब थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, जिससे मसाला भी अच्छे से पक जाएगा और प्याज भी अच्छे से गल जाएगा। अब टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देना है एक छोटी चम्मच। मसाले को भूनते जाना और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पानी डालते जाना, जिससे प्याज भी गल जाएगा और मसाला भी हमारा अच्छे से भून जाएगा। अब इधर छोले चेक कर लेते हैं। देखिए छोला भी हमारा पक चुका है। दबाने से देखिए कितना अच्छे से अंदर तक गल चुका है। मसाला भी भून चुका है। अब टमाटर डाल देते कटे हुए। हमने तीन टमाटर डाल दिया है काट के। अब इनको भी मसाले के साथ भून लेना है। अब थोड़ा सा पानी डाल देना है, जिससे टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाए। अब थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। इसको प्याज के साथ भूनना चाहिए था, लेकिन हम भूल गए थे तो इस समय डाल देते हैं, तब भी ये पक जाएगा। मसाले को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेना है, जिससे टमाटर और प्याज अच्छे से पक जाए और मसाला भी पक जाए। अब धनिया पत्ती डाल देना है और कटी हरी मिर्च डाल देना है। मसाले को बीच बीच चलाते रहना जिससे अच्छे से पक जाए और जले नहीं। देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है, कलर भी एकदम चेंज हो चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है। अब उबले हुए छोले डाल देते हैं मसाले में और अच्छे से मिक्स कर देना है।
अब पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हम ड्राई छोले बना रहे हैं। जो पानी है उसी में पका लेना है। पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। अब हम एक बार चला देते हैं। देखिए छोला अच्छे से पक चुका है और मसाले भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब थोड़े से कटे हुए प्याज और टमाटर डाल देते इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है छोले का और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है छोला। देखिए हमारे छोले रेडी हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं ऊपर से। देखिए कितने अच्छे छोले तैयार हुए हैं बनके। इनको नान के साथ, रोटी पराठा के साथ या फिर पूड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर भटूरे के साथ में खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ऐसे अपना प्यार दुलार बनाए रखिएगा।